यूट्यूब के INCIS ACADEMY प्लेटफॉर्म पर आप सभी छात्रों का स्वागत है। उम्मीद करता हूँ छाछोटी बीपीएससी मेंस की तैयारी आप सभी छात्रों की अच्छी चल रही होगी। उसी एग्जाम को ध्यान में रखते हुए हम लोग आज एक मॉडल आंसर देखेंगे। मॉडल आंसर देखने से पहले मैं आपको एक जानकारी दे दूं, छाछोटी बीपीएससी के लिए आपकी प्लेलिस्ट बना दी गई है, जिसमें ऑलरेडी आपके जो है चार मॉडल आंसर डिस्कस किए जा चुके हैं, तो उनको जाकर देख लीजिए। और साथ ही में सिलेबस के साथ प्रीवियस ईयर पेपर को लेकर भी डिस्कस कर दिया गया है, किस तरीके से आपको सब्जेक्ट वाइज अप्रोच करना है, सेक्शन वाइज अप्रोच करना है। ठीक है, तो चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो। आज का प्रश्न क्या हमने लिया है मॉडल आंसर के लिए, बिहार के प्रमुख जनजातीय आदिवासी आंदोलनों का वर्णन करें तथा इसके स्वरूप एवं परिणाम के बारे में विस्तृत रूप से चर्चा करते हुए इनके कारणों की व्याख्या करें। तो बिहार के अंदर जितने भी जनजातीय आदिवासी आंदोलन हुए हैं, ठीक है, उनका हम वर्णन करेंगे, ठीक है, उनके स्वरूप के बारे में, उनका परिणाम क्या है वो भी देखेंगे और इनके जो कारण है वो वो भी जानने का प्रयास करेंगे। तो चलिए शुरुआत करते आ, करते हैं आज के मॉडल आंसर की। आधुनिक बिहार ने सन 2000 के विभाजन से पूर्व दक्षिण बिहार का हिस्सा भी छोटा नागपुर पठार एवं जंगलों के मध्य स्थित था। उनमें कई आदिवासी जनजातीय समुदाय के लोग रहते थे। जब सत्रह सौ पैंसठ ईस्वी के पश्चात ब्रिटिश सत्ता का इस क्षेत्र में प्रसार हुआ, तब अपने हितों की पूर्ति हेतु अंग्रेजों ने इनके क्षेत्रों का अतिक्रमण कर कई प्रकार प्रकार से शोषण आरंभ किया। परिणाम स्वरूप अठारहवीं उन्नीसवीं शताब्दी में इन क्षेत्रों में कई विद्रोह देखने को मिलते हैं, जिसके कारण प्रमुख है। तो ये हमने बता दिया कि भाई क्या कारण था, किस तरीके से जो है अंग्रेजों ने अपने अत्याचार को बढ़ाया, खासकर आपका छोटा नागपुर प्लेटू और जंगलों के जो जो मध्य जो क्षेत्र था, और वहाँ से फिर उसका रिजल्ट आपको देखने को मिलता है। तो अगला पॉइंट हम देखेंगे, आदिवासी आंदोलन के सामान्य कारण क्या थे। जो आदिवासी आंदोलन हुआ था उनके सामान्य कारण क्या थे वो देखेंगे। जनजातीय क्षेत्रों में ब्रिटिश शासन का प्रसार होने से उन्होंने अपने कानूनों को लागू किया, ठीक है, जिसे आदिवासी आंतरिक व्यवस्था में स्वीकार नहीं कर पाए। तो जो अंग्रेजों के जो कानून थे कहीं न कहीं वो आदिवासी जो थे उसमें सहज नहीं थे, उसको स्वीकार नहीं कर पा रहे थे। दूसरा कारण देखते हैं, जमींदारों, साहूकारों और ठेकेदारों के रूप में नए शोषक समूहों के कारण आदिवासियों का शोषण और भी बढ़ गया। जो ये सारी चीज़ें थे, चाहे जमींदार हों, साहूकार हों, ठेकेदार हों, इनकी वजह से शोषण इनका और बढ़ा, वो भी एक कारण था। ईसाई मिशनरियों का बढ़ता प्रभाव तथा आदिवासी धर्मों में हस्तक्षेप, जो उनके आदिवासी को धर्म थे, जो उनका कल्चर था, उनमें कहीं न कहीं ये इफेक्ट डालने का प्रयास कर रहे थे। अगला पॉइंट देखते हैं, ब्रिटिश शासन द्वारा जनजातीय क्षेत्रों की भूमिका पर निजी स्वामित्व की अवधारणा लागू किया जाना, ठीक है। अगला है, जनजातियों के क्षेत्र में प्रचलित खूट कटी अर्थात संपत्ति के सार्वजनिक उपभोग के अधिकार का हनन किया जाना, ये भी इसका एक कारण था। अगला है आदिवासियों के जंगलों के उत्पादों के उपभोग पर पाबंदी लगाकर उन्हें ठेकेदारों के हाथों में प्रदान कर देना। तो ये जंगल कहीं ना कहीं वो अपना ही मानते थे और उन पर ही पाबंदी लगाकर उनको ठेकेदारों के हाथों में दिया जाने लगा, जिसका एक कारण ये भी था। अगला देखते हैं, झूमिंग पर रोक के साथ जनजातियों पर चवन्नी कर अर्थात चार आने प्रति घर के हिसाब से आबकारी करों को आरोपित करना, ठीक है। उसके बाद अठारह सत्ताईस के पश्चात अफीम की खेती पर प्रतिबंध के साथ साथ जनजातियों को धोखों, धोखे से अनुबंधित श्रमिक बनाया जाना। तो कहीं न कहीं हमने देखा कि इसमें ऐसा कोई कारण नहीं है, चाहे वो आपका सामाजिक कारण हो, ठीक है, चाहे आपका आपने आर्थिक कारण भी देख लिया, ठीक है, किस तरीके से आपने जो है कृषि से संबंधित और उनके जो धार्मिक कारण भी आपको दिख रहा है, तो हर कारण है। तो इसी तरीके से हर कारण को जो है एक तरीके से चाहे चाहे ऐसे लिख लें या फिर ब्लॉक डायग्राम के माध्यम से इसको लिख लें, जो आपको सहज पड़ता है उसमें आप इसको प्रेजेंट कर दीजिए, ठीक है। आगे देखते हैं, अगला है जनजातियों को धोखे से अनुबंधित श्रमिक बनाए बनाए, ये तो हमने देख लिया था, ठीक है। उपरोक्त कारणों से जनजातियों में आक्रोश व्याप्त था तथा इन सब में सम्मिलित प्रभावों से भारत में एक सशक्त आदिवासी आंदोलन हुआ, जिसका प्रसार बिहार में काफ़ी तीव्र रहा, ठीक है। अब कुछ प्रमुख जनजातीय आंदोलन देखेंगे, जैसे उनका जिक्र कर देंगे, ज़्यादा डिटेल में जा नहीं सकते, बट हल्का हल्का पॉइंट लेके चलेंगे। जैसे तमाड़ विद्रोह सत्रह सौ नवासी में छोटा नागपुर की उरांव जनजातियों द्वारा जमींदारों के शोषण के खिलाफ यह आंदोलन था। तो हमने बता दिया कौन सी जनजाति, कौन सा रीजन था, ईयर क्या था, तो बेसिक गाड़ी हमने ले लिया। अगला विद्रोह था आपका चेरो विद्रोह। सत्रह सौ इकहत्तर से अठारह सौ ईस्वी के बीच भूषण सिंह के नेतृत्व में आपका पलामू पलामू रियायत के लोगों ने विद्रोह किया, ठीक है। यह विद्रोह कंपनी के समर्थन से चलने वाले पलामू राज्य के विरुद्ध किया गया, जिसमें भूषण सिंह को फांसी दी गई थी, ठीक है। ये तो हमने आपका चेरो विद्रोह के बारे में बात की। अब देखते हैं कोल विद्रोह। अठारह सौ इकतीस बत्तीस ईस्वी में मुंडा जनजातियों द्वारा भूमि संबंधी नीतियों के असंतोष में हजारीबाग, पलामू तथा मानभूमि के क्षेत्रों में हुआ था, जिसका तात्कालिक कारण छोटा नागपुर महाराजा के भाई हरनाथ शाही द्वारा जमीन छीन लेना था। इसके प्रमुख नेताओं में बुद्धो भगत सिंह राय फुरगा थे, ठीक है। तो कहीं न कहीं जो है जो छोटा नागपुर के महाराजा के जो भाई थे हरनाथ शाही, उनकी जमीन जो छीन लिया गया था। अगर बात देखते हैं भूमिज विद्रोह देखते हैं। अठारह सौ बत्तीस तैंतीस में बीरभूमि के जमींदारों द्वारा ब्रिटिश सरकार द्वारा अत्यधिक राजस्व का भार डाल देने के उपरांत जमींदार गंगा नारायण ने विद्रोह किया।
अगला देखेंगे खेरवाल आंदोलन। सरकारी लड़ाई के नाम से विख्यात यह विद्रोह 1860 के दशक में मुंडा एवं उरांव जनजाति के लोगों ने जमींदारों के शोषण और पुलिस अत्याचार के विरोध में किया था, जिसमें मुंडाओं द्वारा जमीन के मालिक होने का दावा किया गया। इसके नेता भागीरथ माझी थे। तो ये हमने आपके जो है बेसिक आंदोलन देखे। अगला देखते हैं ताना अगला जो आंदोलन लेंगे हम ताना भगत आंदोलन। अगला आंदोलन हमारा होगा ताना भगत आंदोलन लेंगे। क्या कहता है ताना भगत आंदोलन? उन्नीस सौ तेरह चौदह में आरंभ यह आंदोलन राजनीतिक जागरण से भी प्रभावित था। इसके तीन प्रमुख मांगे थी। एक मांग थी इसकी स्वशासन, दूसरा लगान न देना क्योंकि भूमि ईश्वर की है, और मनुष्य समाज में समता। ठीक है, तो ये ती, तीन पॉइंट पे यह आंदोलन आपका जो था उनकी ये मांग थी। यह आंदोलन कांग्रेस कार्यक्रम तथा गांधीवादी सिद्धांतों से प्रभावित था। इस ये, तथा इन्होंने ईसाइयों का विरोध कर खादी को लोकप्रिय बनाया एवं असहयोग आंदोलन में सहयोग प्रदान किया। इसके नेता जो थे उनका नाम था आपका सिख माया देबिया तथा जतरा भगत प्रमुख थे इनके नेताओं थे जो जिन्होंने इसमें मेन भूमिका निभाई थी। अगर देखते हैं संताल विद्रोह। संताल विद्रोह यह जनजातीय आंदोलनों में सबसे प्रमुख विद्रोह था जो अठारह सौ पचपन छप्पन के दर, दरमियान भागलपुर के राजमहल दामिन एकोह के क्षेत्र में हुआ। इसके नेता आपके सिंधु कान्हो, चांद और भैरव थे। ठीक है, तो ये हमने एक बेसिक बेसिक आइडिया ले लिया। संथाल के विद्रोह के कारण देख लेते हैं। ब्रिटिश शासन द्वारा इनके सामाजिक, आर्थिक, धार्मिक, प्रशासनिक जीवन में हस्तक्षेप करना, झूम पट विधि पर प्रतिबंध तथा जमीन पर स्वामित्व को अंग्रेजों द्वारा छीन लिया जाना एक कारण यह था। उनके परहा पंचायतों के क्रियाकलापों नियमों में हस्तक्षेप करना ये भी एक कारण था। संथालों के सरदारों को जमींदारों का दर्जा देकर उनके माध्यम से आम संथालों का शोषण करना। ठीक है, अगला था संथालों की महिलाओं बहु बेटियों की इज्जत लूटना तथा पुलिस एवं न्यायालय द्वारा मदद न मिल पाना, भागलपुर के वर्धमान तक की रेल परियोजनाओं में संथालों से बेगार लेना, वहाँ पे क्या लेते थे, बेगार लिया जाता था। मामूली अपराधों में भी संथालों को कठोर सजा दिया जाना। उप, उप, उ, अब देखेंगे उपयुक्त कारणों से संथालों में आक्रोश व्याप्त था। परिणाम स्वरूप दरोगा की हत्या करने के बाद संथालों ने एकता स्थापित कर भगनाडीह में 1855 को विद्रोह करने का निर्णय लिया। ठीक है, अब देखेंगे मुख्य उद्देश्य, बाहरियों यानी दिकुओं को भगाना इनका मेन मोटिव था। ठीक है, विदेशियों का राज समाप्त करना। दिमाग में जो इतने सारे शोषण हो रहे हैं तो कहीं न कहीं अब ये उद्देश्य उनके अंदर डेवलप हो गए कि अब इनका शासन हमें समाप्त करना है। न्याय तथा धर्म का राज स्थापित करना। ठीक है, इसके पश्चात उन्होंने कहा कि उनके ठाकुर यानी भगवान ने उन्हें निर्देश दिया है कि आज़ादी के लिए हथियार उठा लो। इसके पश्चात साठ हजार संथाल एकत्रित होकर जमींदारों तथा महाजनों पर हमला करना शुरू किए तथा दस्तावेजों को जला दिया, खड़ी फसल, बंगलों इत्यादि को जलाया। इसके पश्चात जनरल वैरो के नेतृत्व में अंग्रेजों ने इनके विद्रोह का दमन किया। तो ये हमने देख लिया, ठीक है। अब इसके अलावा देखेंगे बिरसा आंदोलन। बिरसा आंदोलन देखते हैं। अठारह सौ पंचानवे से उन्नीस सौ एक के मध्य जनजातियों का सबसे संगठित और विस्तृत विद्रोह बिरसा मुंडा के नेतृत्व में हुआ। बिरसा ने अपने आप को ईश्वर का प्रतिनिधि घोषित कर लोगों में शांतिपूर्ण और आदर्श समाज की कल्पना की प्रस्तुत किया। लोगों को शुद्धता, आत्म सुधार तथा एकेश्वरवाद का उपदेश दिया। एवं लोगों को यह समझाया कि सिंह बोंगा यानी आदिवासी देवता एक ईश्वर की दया के समाज में पुनः आदर्श व्यवस्था की स्थापना होगी तथा शोषण एवं उत्पीड़न से को समाप्त किया जाएगा। ठीक है। बिरसा मुंडा जो आंदोलन हुआ तो उसके कारण देख लेते हैं। कारण क्या था? मुंडा सरदारों का जमींदारों के साथ संबंध बनाना तथा उनके सरदारों का व्यवहार भी जमींदारों जैसा हो जाना, राजस्व की बढ़ी दर चुकाने को सक्षम ना हो पाना, अठारह सौ छह ईस्वी में जमींदारों को पुलिस अधिकार दिए जाने से इनका इनका शोषण बढ़ना, इन इसी सभी कारणों से मुंडाओं में असंतोष बढ़ता गया तथा बिरसा के उपदेशों से इस आंदोलन का व्यापक प्रसार हुआ एवं अठारह सौ पंचानवे तक बिरसा ने छः हजार लोगों का दल तैयार कर लिया। इस आंदोलन का मुख्य उद्देश्य एक स्वतंत्र बिरसा मुंडा राज्य की स्थापना करना था तथा इसी उद्देश्य से साहूकारों, मिशनरियों, अधिकारियों तथा बाहरी लोगों पर आक्रमण से इस आंदोलन का आरंभ हुआ। आदिवासी आंदोलन के परिणाम देख लेते हैं। इनका जो रिजल्ट क्या, जितने सारे आदिवासी आंदोलन हुए उनके रिजल्ट हम देखने को देखते हैं क्या उनका परिणाम रहा। उन्नीस सौ तीन की काश्तकारी संशोधन अधिनियम पारित कर मुंडाओं ने खुटकटी व्यवस्था को मान्यता दी। फिर से छोटा नागपुर काश्तकारी अधिनियम उन्नीस सौ आठ पारित किया गया। उन्नीस सौ पाँच में खूंटी को अनुमंडल बनाया गया। भागलपुर बीरभूम के कुछ क्षेत्रों को मिलाकर संथाल परगना जिला बनाया गया। संथाल परगना टेनेंसी अधिनियम पारित किया गया, ठीक है। और गुरु सॉरी ग्राम प्रधानों को मान्यता दी गई और ग्रामीण अधिकारियों को पुलिस अधिकार प्रदान किए गए। तो ये जो है आदिवासी आंदोलनों के रिजल्ट हमने हमने इसका देखा, ठीक है। स्वरूप कैसा था? इन विद्रोहों का स्वरूप जातीय था, जो मूलतः एक जातीय धर्म के नाम पर संगठित था। इसके साथ साथ यह एक सुसंगठित विद्रोह के साथ साथ सशस्त्र स्वरूप वाला आंदोलन था। इसमें परंपरागत हथियारों जैसे तीर, कमान, बर्छा, भाला का प्रयोग किया गया। तीर, कमान, बर्छा, भाला और जो है बर्छा और भाला का प्रयोग किया गया। इनका स्वरूप स्थानीय सीमित क्षेत्रों में था तथा आकस्मिक विस्फोट के साथ साथ सामाजिक धार्मिक स्वरूप धारण करता था, ठीक है। अगला पॉइंट देखते हैं।
इनका स्वरूप मसीहावादी भी था क्योंकि ये जल प्रलय तथा स्वर्णद्वीप जैसी अवधारणा से प्रभावित थे। तो हमने देख लिया इनका स्वरूप क्या था कि, कि किस लेवल का था, वो भी पर देखा, कहीं कहीं एक सीमित था छोटे क्षेत्रों में और जात धर्म से संबंधित था। ठीक है, महत्व, इसका महत्व देख लेते हैं फाइनली, फिर कंक्लूड करेंगे। अपने परिणाम में असफल होने के बावजूद ये सारे विद्रोह सामाजिक विषमता, आर्थिक शोषण, विदेशी सत्ता के विरुद्ध प्रतिक्रिया तथा विद्रोह करने के कारण आने वाले वर्षों में प्रेरणादायक साबित हुए। इस विद्रोह ने अठारह सत्तावन की क्रांति का आधार तैयार कर ब्रिटिश शासन के खिलाफ लोगों में जागरूकता का भाव पैदा किया तथा आने वाले वर्षों में बीसवीं शताब्दी के किसान और जनजातीय आंदोलनों को प्रेरित किया। तो कहीं न कहीं अठारह सत्तावन क्रांति की एक भूमिका बांधने का प्रयास किया। तो ये हमने ये पूरा मॉडल आंसर देखा, जिसमें हमने जो है जितने भी लगभग थे उन पे एक थोड़ी सी निगाह डालने का प्रयास किया, क्या क्या चीज़ें ले सकते हैं। ठीक है, बाकी स्ट्रक्चरिंग और अच्छे से आप कर सकते हैं, पॉइंट पॉइंटर वाइज लिख सकते हैं या ब्लॉक डायग्राम के माध्यम से लिख सकते हैं। ठीक है, तो वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। और जो इतिहास का हमने कहा था, देखिए तो हमने जन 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 जनजातीय भी जो है पार्ट जो है कवर कर लिया है। अठारह सत्तावन क्रांति का पार्ट भी हमने कवर कर लिया था, नेहरू गांधी को कवर कर लिया। अब टैगोर का एक वीडियो मतलब बचा हुआ है और प्लस दो आ, जो आपकी जो है पाल कला, ठीक है, और वो बचा है और पटना कलाम। तो ये सब सारी चीज़ें जो है पूरा पूरा हिस्ट्री का जो आपका पेपर वन का सेक्शन वन का ऑलमोस्ट जो है आपका कवर हो कवर हो जाएगा और कम कंप्लीट जो है कंटेंट रहेगा। तो आप कहीं न कहीं से कहीं चीज़ों को जो है सही तरीके से अपने उत्तर में इंट्रोड्यूस कर पाएंगे। ठीक है, तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, ठीक है, और वीडियो को लाइक करें और शेयर जरूर करें ताकि थोड़ा सा मोटिवेशन और बढ़े, ताकि काम जो है और वीडियो आए और काम थोड़ा और अच्छे से किया जाए। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।